class 10th का और ये सब्जेक्ट है IIT, ठीक है। तो IIT सब्जेक्ट है जो कि 2022 का question paper है। तो आपको हम ऑप्शन बताएंगे और साथ ही साथ क्वेश्चन को दिखाएंगे और इसका आ, आपका जो एग्ज़ाम होगा वो टोटल 20 क्वेश्चन है इसमें, ठीक है। आपको देख लीजिए 20 क्वेश्चन यहाँ पर दे रखे हैं, फुल मार्क्स भी 20 है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। चलिए आपको दिखाते हैं फटाफट। तो क्वेश्चन के साथ साथ आपको ऑप्शन भी बताएंगे और इसी प्रकार से आप किसी भी सब्जेक्ट का आप चाहते हैं तो यहाँ पर 8 क्लास लेकर के 12 तक का previous year question paper हो या फिर उसका सोल्यूशन सभी मिलता है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और चलिए आपको बताते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ऑप्शन कौन सा होगा। तो देखिए इसमें कहता है which international community develops standards to ensure the long term growth of the W W W, ठीक है, 3 टाइम्स डब्ल्यू डब्ल्यू है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा 4 ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, नन ऑफ these, क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू का मतलब यहाँ पर इसका जो होता है ये अगर ऑप्शन रहता है तो ये सही हो जाता है। इसका जो फुल फॉर्म होता है वो, वो होता है the world, the world wide, the world wide और ये है आपका कंसर्टम, ठीक है। तो ये इसका हो जाएगा फुल फॉर्म, क्लियर है। तो इसीलिए इसका ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा सही। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड का जो सही ऑप्शन है इसमें गूगल क्रोम पूछ रहा है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा सही, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर आपका हो गया थ्री। थ्री देखिए इसमें कहता है which data type has the largest storage capacity, तो मेमो, ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा सही। इसके बाद question number 4, question number 4 देखिए इसमें कहता है, क्वेश्चन नंबर 4 है which term is used to describe a wide range of applications and process design to deliver instructions through electronic means, तो ऑप्शन नंबर इसका 3 हो जाएगा सही, ई लर्निंग। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, क्वेश्चन नंबर 5 कहता है, क्वेश्चन नंबर आपका 5 है, इसमें कहता है which of the following text is use to make the text appear slightly above the baseline, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा 4 इसका सही, क्लियर है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 6 देखिए, क्वेश्चन नंबर 6 कहता है what is the full form of P O P, pop, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा सही, पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 7 है। देखिए क्वेश्चन नंबर 7 में क्या कहता है, कहता है which is the correct H T M L code for inserting a named anchor, तो ऑप्शन नंबर 4 इसका हो जाएगा सही, ऑप्शन नंबर आपको 4 दिखाते हैं हो जाएगा सही, ठीक है, ऑप्शन नंबर 4 सही। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका एट है, क्वेश्चन नंबर एट कहता है which element is used in H T M L to display items in a specific order. तो ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा सेकंड हो जाएगा सही, लिस्ट। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर आपका नाइन ये है, इसमें कहता है the extension given to a web page is, तो ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा थ्री हो जाएगा सही। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका टेन है, कहता है which term refers to the bandwidth of the internet connection, तो ऑप्शन नंबर इसका ब्रॉडबैंड हो जाएगा सही। ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा सही। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह में देखिए कहता है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है the tag that is use to create hyperlink in a web page is, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा सेकेंड सही। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका बारह है, इसमें कहता है which is the communication protocol for the internet, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा फोर इसका सही, टी सी पी या आई पी। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका है थर्टीन, थर्टीन में कहता है which key is pressed to save the database, तो इसका शिफ्ट प्लस एफ टू हो जाएगा और नहीं तो कंट्रोल प्लस एस हो जाएगा। इसके बाद मतलब ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा सही। इसके बाद आपका फोर्टीन है, कहता है which company laid the foundation for the beginning of H T M L in nineteen eighties, तो कौन सा ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर हो जाएगा आई बी एम, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए कहता है द डिफ़ॉल्ट वैल्यू ऑफ, इसका देखिए सिंबल होता है टैग इज, ऑप्शन नंबर इसका सेकंड हो जाएगा सही, सर्कल। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका है सिक्सटीन, इसमें कहता है by default the image is assigned at the blanks of the web page, तो ऑप्शन नंबर इसका फोर हो जाएगा सही। खैर आपको आंसर बता देते हैं कि इसका आंसर क्या होना चाहिए। इसका आंसर होना चाहिए left, left to the, left to the web page, ठीक है, वेब पेज, ठीक है, तो ये इसका ऑप्शन होना चाहिए था लेकिन नहीं है, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर फोर सही है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका सत्रह देखिए, क्वेश्चन नंबर सत्रह कहता है to specify the space between the boundary and content in a cell, option number second हो जाएगा सही, सेल पैडिंग। इसके बाद क्वेश्चन नंबर अठारह है, क्वेश्चन नंबर अठारह कहता है ब्लैंक से is the extension of an X M L file, option number second हो जाएगा सही। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका उन्नीस है, उन्नीस में कहता है और domain name can't contain more than blanks characters, option number हो जाएगा थ्री हो जाएगा सही। ऐसे इसका आंसर होगा सिक्सटी थ्री, लेकिन सिक्सटी थ्री के नज़दीक है सिक्सटी फोर, इसीलिए इसी को मारेंगे, ठीक है। तो ये सॉरी क्वेश्चन नंबर बीस है, क्वेश्चन नंबर बीस देखिए कहता है which option creates simple select query, तो क्वेरी, तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा थर्ड इसका सही, विजार्ड। तो ये था आज का क्वेश्चन, आज का वीडियो। तो उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा होगा, और वीडियो अच्छा लगता है तो आप लाइक किया कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं अगले क्लास में।